बढ़ा अदुभूद होता है इंसान का शरीर जब और दस फेफडे हमारे फेफडे हर दिन 20 लाख लीटर हवा को फिल्टर करते हैं और हमें इस बात की भनग भी नहीं लगती फेफडों को अगर खीचा जाये तो ये टेनिस कोट के एक हिस्से को ढग देगा ऐसी और कई फैक्टरी नहीं हमारा शरीर हर सकेंड 2.5 करोड नई कोशिकाएं बनाता है साथी हर दिन 200 अरब से ज़्यादा रक्त कोशिकाओं का निर्मान करता है हर वक्त शरीर में 5,000 अरब रक्त कोशिकाओं मौझूद होती है एक बूंद खून में 25 करोड कोशिकाओं होती है लाखो किलोमेटर की यात्रा जी हाँ हमारा खून हर दिन शरीर में 1,92,000 किलोमेटर का सफर करता है हमारे शरीर में औसतन 5.6 लीटर खून होता है जो हर 20 सेकेंड में एक बार पूरे शरीर में चक्कर काट लेता है धड़कन धड़कन क्या है ये? एक स्वस्त इंसान का रिदय हर दिन एक लाग बार धड़कता है साल भर में ये तीन करोट से ज़ादा बार धड़क चुका होता है दिल का पंपिंग प्रशर इतना तेज होता है कि वह खून को 30 फूट उपर उचाल सकता है सारे कैमरे और दुर्बीन फेल है हमारी आख एक करोड रंगों में बारीक से बारीक अंतर पैचान सकती है फिलाल दुनिया में ऐसी कोई मशीन नहीं है जो इसका मुकाबला कर सके नाक में एर कंडिशनर कैसे? हमारी नाक में प्रकरतिक एर कंडिशन होता है यह गरम हमा को ठंडा और ठंडी हवा को गरम कर फेफिडे तक पहुचाता है 400 किलोमेटर प्रतिगंटा की रफतार क्या है ये? तंत्र 400 किलोमेटर प्रतिगंटा की रफतार से शरीर के बाकी हिस्से तक जरूरी निर्देश पहुचाती है हमारे मस्तश्क में 100 अरब से ज़्यादा तंत्री का कोशिकाए होती है जबरदस्त मिश्रन किस बात का हमारे शरीर में 70 फीस दीप पानी होता है इसके अलावा बड़ी मातरा में कार्बन, जिंक, कोबाल्ट, कैल्शियम, मैगनेशियम, फॉस्फेट, निकल और सिलिकॉन होता है बेजोड चीक किसकी? इनसान की जी हाँ, चीकते समय बाहर निकलने वाला जो हवा की रफ्तार वो 166 से 300 किलोमेटर प्रती घंटा होती है आँखे खोल कर चीक मारना तो नामोमकिन है बैक्टेरिया का गोदाम हमारे वजन का 10 फीसदी हिस्सा शरीर में मौजूद बैक्टेरिया की वज़े से होता है एक वर्ग इंच, तवच्चा में 3.2 करोड बैक्टेरिया होते है ENT के विचित्र दुनिया हमारी आखे बच्पन से ही पूरी तरह विक्सित हो जाती है और बाद में इन में कोई विकास नहीं होता वही नाक और कान पूरी जिन्दगी विक्सित होते रहते हैं कान लाखों आवाजों में अंतर पैचान सकते हैं दाँच समाल के इनसानी दाँच किसी चटान की तरह मजबूत होते है लेकिन शरीर के दूसरे हिस्से अपनी मरम्मत खुद कर लेते हैं वहीं दात बिमार होने पर खुद को दुरुस्त नहीं कर पाते मूँ में नमी हमारे मूँ में हर दिन एक दशमलो साथ लीटर लार बनती है लार खाने को पचाने के साथ ही जीब में मौझूद दस हजार से जादा सुआद गरंतियों को नम बनाए रखती है चपकती पलकें वेग्यानिकों को लगता है कि पलकें आखों से पसीना बाहर निकालने और उनमें नमी बनाए रखने के लिए चपकती है महिलाएं पुरुषों की तुलना में दो गुना जादा पलकें छपकाती है नाखुन भी कमाल के हैं हमारे अंगूठे का नाखुन सबसे दीमी रफतार से बढ़ता है वही मध्यमा या मिडल फिंगर का नाखुन सबसे तेजी से बढ़ता है तेज रफतार दाड़ी जिहां पुरुषों में डाड़ी के बाल सबसे तेजी से बढ़ता है अगर कोई सक्ष पूरी जिंदगी शेविंग ना करे तो दाड़ी 30 फुर तक लंबी हो सकती है खाने का अमबार एक इनसान आम तोर पर अपनी जिंदगी के पांच साल खाना खाने में गुजार देता है हम ता उम्र अपने वजन से साथ हजार गुना जादा भोचन खा चुके होते है बाल गिरने से परिशान एक स्वस्त इनसान के सिर से हर दिन करीब असी बाल छड़ते हैं सपनों की दुनिया इनसान दुनिया में आने से पहले ही याने मा के गर्व में ही सपने देखने शुरू कर देता है बच्चे का विकास वसंत रितु में तेजी से होता है नींद का महत्व नींद के दौरान इनसान की उर्जा जलती है दिमाग एहम सूचनाओं को स्टोर करता है शरीर को आराम मिलता है और रिपेरिंग का काम भी होता है नींद के ही दौरान शारिरिक विकास के लिए जिम्मेदार हार्मोन्स निकलते है हमारा शरीर अनमोल है कर रुपया खुद उसका ख्याल रखे आर बोड़ी इस वेरी प्रेशिस प्लीस टेकर आफ यार बोड़ी थैंक यू